Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर थर्ड, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं pharmacopoeia के बारे में। pharmacopoeia ना कैसा अजीब सा शब्द लगता है, बहुत से लोग जानने गए होंगे क्या होता है, समझेंगे इसे। What is pharmacopoeia, pharmacopoeia क्या है, एंड indian pharmacopoeia को लेकर के यहां ज्यादा डिस्कशन चलेगा। कुछ और pharmacopoeia है, ब्रिटिश pharmacopoeia है ना, यूनाइटेड स्टेट pharmacopoeia, जिनके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, वरना ये लेक्चर काफी लेंदी हो जाता। ठीक है, तो दो चीजें इंपॉर्टेंट है, इंट्रोडक्शन और salient feature, ये अपना कोर्स में साफ साफ मेंशन है। तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग। क्या है pharmacopoeia और क्या समझना है हमको इससे। तो देखो क्या कह रहा है, it is derived from Greek word. कहां से आया ये ग्रीक वर्ड? हमें पता है लैटिन और ग्रीक ज्यादातर शब्द वहीं से लिए जाते हैं, क्योंकि ओल्ड टाइम पे जो साइंटिस्ट वगैरह थे सब कुछ वहीं से आता था, तो वहीं से सारे शब्द लिए जाते हैं। फार्माकॉन जिसको हम जानते हैं, इसका मतलब क्या होता है? ड्रग होता है। और पोया जिसका मतलब होता है टू मेक, यानी कि दवाई को बनाना। ठीक है, तो, तो दवाइयों को बनाने के लिए एक ऐसी किताब जहां सारा रेफरेंस लिखा होगा कि इतना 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 लेना है तो ये ये मेडिसिन बन जाएगी, इससे कम ज्यादा होगा तो नुकसान हो जाएगा, ये सारे टेस्ट होंगे, अगर ये टेस्ट मैच करता है तो दवाई ठीक है, ये टेस्ट मैच नहीं करता तो दवाई खराब है, वगैरह वगैरह वगैरह, सारी चीजें यहां लिखा हुआ है, ग्रंथ है एक तरह से कह सकते हैं। ठीक है, लिटरली, लिटरली मतलब सच में, it means that, इसका मतलब है it is a list of sorry, it is a list of medicinal substance. जितनी भी दवाइयां हैं, दवाइयों को मेडिसिन कहते हैं। मेडिसिनल सब्सटेंस, क्रूड ड्रग, कच्चा है ना, जहां से बनेगा वो, एंड फॉर्मूले, और क्या है वहां पे फॉर्मूले मौजूद है for making preparation from them. ठीक है ना, जिससे कि हम उससे मिलके क्या बना पाए, उनकी हेल्प से प्रिपरेशन को बना पाए जो हम दवाइयां बनाना चाहते हैं। तो इसके अंदर ये सारी चीजें होती हैं। आगे आए, it is a legal and official book. ये लीगल है, सरकार बना के, सरकार कुछ लोगों को जिम्मेदारी देती है, वो लोग बनाते हैं, और ऑफिशियल बुक होती है किसी भी कंट्री के लिए, हर एक कंट्री की अपनी थोड़ी अलग होती है। इशूड बाय रिकॉग्नाइज्ड अथॉरिटी, एक खास अथॉरिटी होती है, वही इसको क्या करती है, बनाती है या बनवाती है। Usually appointed by government of each country. वो जो अथॉरिटी होती है वो किसके द्वारा अपॉइंट की जाती है, government of that country. It comprises, इसके अंदर क्या क्या होता है, लिस्ट ऑफ फार्मास्यूटिकल सब्सटेंस, जितने भी दवाइयों वाले सब्सटेंस होंगे उनकी पूरी लिस्ट होगी, फॉर्मूले होंगे along with their descriptions and standard, उसके अंदर उनका डिस्क्रिप्शन होगा पूरा ए टू जेड, और सारा जो स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसी होती है वो सब लिखी होंगी बातें।
The book contain the standards of drugs and, है ना, स्टैंडर्ड्स ऑफ ड्रग, ड्रग का सारा standard and other related substances are known as pharmacopoeia. ऐसी बुक जिसके अंदर स्टैंडर्ड ड्रग्स के सारे स्टैंडर्ड फॉर्म लिखी हुई है या उससे रिलेटेड सब्सटेंस के बारे में सारा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा हुआ है, ऐसी किताब को हम लोग कह देते हैं pharmacopoeia. ऐसी किताब को क्या कह देते हैं? Pharmacopoeia. एंड फॉर्मुलरीज, या उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? फॉर्मुलरी बोल देते हैं, है ना। Collectively these books are known as compendia. In books को कलेक्टिवली क्या नाम दिया जाता है? कंपेंडिया बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कंपेंडिया, ठीक है। The pharmacopeias और formularies contain a list of drug. Pharmacopoeia में या फॉर्मुलरी में एक ड्रग की लिस्ट होती है एंड अदर रिलेटेड सब्सटेंस, और दूसरे इन ड्रग से रिलेटेड जुड़े हुए कुछ सब्सटेंस की लिस्ट होती है। रिगार्डिंग देयर, क्या क्या होगा उसके अंदर? सोर्स, कहां से पाए जाते हैं, मोनोग्राफ। अब देखो मोनोग्राफ टर्म बार बार आएगा। मोनोग्राफ का मतलब होता है means collection of detailed information on a drug. किसी ड्रग के बारे में ना पूरी फुल डिटेल इंफॉर्मेशन जब होती है तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? मोनोग्राफ बोल देते हैं। स्टैंडर्ड्स, उसके स्टैंडर्ड फॉर्मेट लिखा होता है, टेस्ट लिखे होते हैं, फॉर्मूले लिखे होते हैं फॉर प्रिपेयरिंग द सेम, है ना, उनको प्रिपेयर करने के लिए फॉर्मूले लिखे होंगे। एक्शन एंड यूजेस, उनका क्या एक्शन होगा, क्या यूज होगा, क्या डोज होगी, कैसे स्टोर किया जाएगा, सारी बातें उसके अंदर लिखी रहती हैं। बात समझ में आ रही है? These books are prepared under the authority of government of the respective country. जैसे ऊपर बात की, हर एक कंट्री जो कि जो सरकार होती है वो अथॉरिटी देती है कुछ लोगों को और वो उनको बनाते हैं। These books are revised from time to time, समय समय पे इस बुक को रिवाइज किया जाता है ना, चेंजेस वगैरह कुछ आते हैं तो डाले जाते हैं इसके अंदर। As to introduce the latest information, अगर कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, कोई नई खोज होगी तो वो सब चीजें डालनी होती है, और कोई पुरानी खोज जो उसके अंदर लिखी हुई है वो अगर खराब है या लॉन्ग टाइम में इफेक्टिव नहीं तो हटा दिया जाएगा, ठीक है। Latest information available as early as possible after they become establish, है ना, जब वो बन जाते हैं उसके बाद नई नई इन्फॉर्मेशन उनके अंदर ऐड होती रहेंगी, रिवाइज, इसे हम कहते हैं रिवाइज होते रहते हैं। In order to keep the size of book within reasonable limit. अब ऐसा नहीं है कि भरते जा रहे हैं भरते जा रहे हैं, किताब ऐसी लंबी चौड़ी मोटी सी होती जा रही है, ये काम नहीं करना होता है, हमको उसकी साइज को भी रीजनेबल लिमिट में रखना है। It become necessary to omit, omit मतलब हटा देना, certain less frequently used drug, जो ड्रग बहुत कम इस्तेमाल में आ रहे हैं या इनका इस्तेमाल ना के बराबर है उनको हटाते चलेंगे। एंड फार्मास्यूटिकल एडजुवेंट्स, है ना, उन लेस फ्रिक्वेंटली ड्रग्स को और फार्मास्यूटिकल एडजुवेंट्स, एडजुवेंट्स होते हैं गुणवर्धक औषधियां, या कुछ डायरेक्ट ड्रग ना होकर के कुछ ऐसी होती है जिनके अंदर ड्रग जैसी चीजें मतलब, ठीक करने की क्षमताएं पाई जाती हैं, तो एडजुवेंट्स कहा जाता है, गुणवर्धक औषधि जो होती हैं। From each new edition of the book, जब जब नया एडिशन आएगा, ठीक है ना, बुक बहुत मोटी ना हो जाए तो पुरानी चीजें कुछ बेकार होती है हटा दी जाती है, नई चीजें ऐड कर दी जाती हैं। Therefore in each new edition of the Therefore in each new edition of these books, हर एक नए एडिशन में certain new monographs are added. अब मोनोग्राफ का मतलब पता है ना, मैंने बता दिया मोनोग्राफ क्या होता है। नए मोनोग्राफ ऐड किए जाते हैं while the older ones are deleted, पुराने वाले हटा दिए जाते हैं। बात समझ में आ गई। For the preparation of these books, इनकी प्रिपरेशन के लिए एक्सपर्ट ओपिनियन, ऐसे ही नहीं किसी को उठा के रख दिया कि कौन बनाएगा, एक्सपर्ट होते हैं, मेडिकल प्रैक्टिशनर होते हैं, डॉक्टर्स हो सकते हैं, टीचर्स हो सकते हैं, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स हो सकते हैं, उनकी हेल्प लेकर के ये बुक को तैयार किया जाता है। बात समझ में आई। क्लासिफाई करें अगर हम लोग किसकी, pharmacopoeia की, तो दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, ऑफिशियल और नॉन ऑफिशियल। ठीक है, कंपेंडिया बोल दिया। ठीक है, ऑफिशियल क्या होता है? Official compendia are the compilation, compilation मतलब एक पूरा निचोड़ होता है ड्रग्स का एंड अदर रिलेटेड सब्सटेंस का, which are recognised as legal standard, जिसे कानूनी तौर पे, कानूनी तौर पे मान्यता मिली हुई है, of purity, quality and strength of a government agency of respective countries of the, of their origin. ठीक है ना, जो वहां पे बना हुआ है, जिस कंट्री में वो है, वहां पर जो ऑफिशियल होगा वहां पर उसे लीगल सरकार की मान्यता होती है कि हाँ ये क्वालिटी, ये प्योरिटी, ये स्ट्रेंथ होनी चाहिए, अगर हमारे, हमारी मार्केट में ये दवा आएगी तो ऐसी होनी चाहिए। एग्जाम्पल, ब्रिटिश pharmacopoeia को BP कहते हैं, ब्रिटिश फार्मास्यूटिकल कोडेक्स को बीपीसी कहते हैं, indian pharmacopoeia को IP, United State pharmacopoeia USP, national formulary NF, the state pharmacopoeia of USSR and pharmacopoeias of other country. तो ये सारी pharmacopoeia ऑफिशियल हैं। नॉन ऑफिशियल की बात करें अगर, the book other than official drug compendia, जिसके अंदर ड्रग्स तो होंगे लेकिन वो ऑफिशियल नहीं होती है, which are used as secondary reference source, जो कि सेकेंडरी रेफरेंस सोर्स होती है, जस्ट नॉलेज के लिए, समझने के लिए, बट ऑफिशियल नहीं होगी। For drug and other related substance are known as non official drug compendia. Example क्या है? Merck index, extra pharmacopoeia, Martindale, United State dispense, dispense, dispensary etcetera. ठीक है, तो अभी यहां पर हम इन बुक्स में हम डिटेल में नहीं जाएंगे, ये एग्जाम्पल तुम्हें याद रखने हैं, ठीक है ना। और अगर कोई डाउट होगा तो उसको फिर देखेंगे, क्लास में समझेंगे, जब लाइव क्लास लेंगे तो उनमें सब चीजों को क्लियर कर लेंगे अगर कोई ज्यादा डाउट होता है। ये अभी बस इतना ही हमारे पास, ठीक है। आगे आए, आगे आते हैं लिस्ट ऑफ pharmacopoeia. तो अब तुम लोगों को लगता हो क्या इतनी pharmacopoeia, देखो टोटल 26 यहाँ लिखी हुई है मैंने। अर्जेंट, अर्जेंटाइन, ऑस्ट्रियन, बेल्जियन, ब्राजीलियन, हमारे पास इंपॉर्टेंट कौन आएगा? British, European, Indian, international, United State, है ना। बात होगी हर कंट्री की अपनी pharmacopoeia होती है। यहां से तुम लोगों का आइडिया लग गया कि हर कंट्री अपनी एक pharmacopoeia बनाती है। ये बड़ी फेमस फार्माकोपियाज हैं। अब बात कर लेते हैं indian pharmacopoeia की, जो कि हमारे कोर्स में भी है, वो भी कोर्स में था pharmacopoeia, ठीक है। इंट्रोडक्शन हो गया उसका कि होती क्या है और क्या रहता है उसके अंदर। अब indian pharmacopoeia, इसके जरा इंट्रोडक्टरी पार्ट में जाए तो देखो बेटा, जब इंट्रोडक्टरी पार्ट है तो यहाँ पर कोई मेंशन नहीं, इंट्रोडक्शन हमें देना क्या है, तो हम थोड़ा सा यहाँ पर इसकी हिस्ट्री के बारे में बात कर लेंगे, कहाँ से आई है और थोड़ी सी बातें कौन कौन इसके चेयरमैन वगैरह रहे, किन किन ने बनाए, किस ईयर में पब्लिश हुई, ये सब बातें इसके अंदर इंट्रोडक्टरी पार्ट में आ जाएगा, जिससे क्या है वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारे यहीं से उठेंगे। यहाँ पर आगे आते हैं, the pharmacopoeia is published in fulfilment of, अब देखो बात समझो क्या कह रहा है, the Indian pharmacopoeia IP is published in fulfilment of the requirement. इसको पब्लिश किया जाता है ताकि वो कुछ रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सके। कौन सी रिक्वायरमेंट है? Of the drug and cosmetic act 1940, इसकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर सके। एंड रूल्स देयर अंडर, ठीक है ना, और उसके अंदर के जो रूल है उनको पूरा करती हुई ये एक किताब पब्लिश की जाती है। इट प्रिस्क्राइब, ठीक है, यानी कि ये बुक जो है इस लॉ के अकॉर्डिंग पब्लिश की जाती है। इट प्रिस्क्राइब द स्टैंडर्ड, क्या बताती है ये? It prescribe the standards for the drug, drug की स्टैंडर्ड फॉर्म के बारे में बात करेगी, प्रोड्यूस्ड की स्टैंडर्ड फॉर्म कैसे प्रोड्यूस की जाती है, मार्केटेड इन इंडिया या स्टैंडर्ड फॉर्म कौन सी मार्केट की जाएगी इंडिया में, and thus contributes in the control and assurance of the quality, और इस प्रकार वो कंट्रोल और सुनिश्चित करती है क्वालिटी ऑफ मेडिसिन को हमारी कंट्री में। ठीक है, ये pharmacopoeia के आधार पर ही सारी चीजें, सारी फैक्ट्री, सारे मैन्युफैक्चरर इस pharmacopoeia के आधार पर काम करते हैं, जिससे कि कंट्रोल बना रहता है दवाइयों पर, है ना, फर्जी दवाइयां मार्केट में नहीं आएंगी, एश्योरेंस बना रहता है, एक सुनिश्चित बना, एक निश्च-, वो एक एश्योरेंस कह लो, एश्योर हो जाओ, एक ना कि निश्चिंत रहो, एक निश्चिंतता आ जाती है मेडिसिन को लेकर कि हाँ कि ये दवाइयां हमारे लिए सेफ हैं। The standards of this pharmacopoeia are authoritative and legally, ये अथॉरिटिव है, इसका स्टैंडर्ड्स अथॉरिटिव है और लीगली है, लीगली इन्फोर्सिएबल यानी कि कानूनी तौर पर लागू किया गया है इसको, यानी कि अगर इससे हटके काम किया तो सजा होगी, पेनल्टी पड़ जाएगी, जेल हो सकती है। इट इंटेंड्स, इसकी इच्छा है, ये चाहता है, इसकी क्या हम कहते हैं तुम्हारी क्या इच्छा है। इट इंटेंड्स, ये चाहता है to help in the licensing of manufacturing units, inspections and distribution of the medicine. ये इंटेंट इसका ये चाहता है कि लाइसेंस लो या मैन्युफैक्चरिंग करो या इंस्पेक्शन वगैरह डिस्ट्रीब्यूशन, वो सब इसके ही आधार पर होना चाहिए। For the preparation of pharmacopoeia of India, India की pharmacopoeia जब प्रिपेयर हुई थी, the pharmacopoeias of other countries like British, Europe, United State, USSR, Japan and the national formulary of USA and Merck index were consulted. जिस टाइम पहली बार इसको बनाया गया था तो इन चीजों को देखते हुए, दिमाग में रखते हुए कंसल्ट करके इनको मतलब कंसल्ट किया गया, देखा गया कि इनकी हेल्प ली गई। The person working in pharmaceutical industries, drug control laboratory, जो लोग फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, ड्रग कंट्रोल लेबोरेटरीज में, रिसर्च में एंड टीचिंग इंस्टीट्यूशन में काम करते हैं, वो take participation in the preparation of IP. वही सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं IP को बनाने में। तो कौन-कौन लोग होते हैं इसके अंदर? फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से कुछ लोग हो सकते हैं, ड्रग कंट्रोल लेबोरेटरी से कुछ लोग हो सकते हैं, रिसर्च वाले हो सकते हैं, टीचर हो सकते हैं, बहुत सारे लोग हो सकते हैं। ठीक है। Under the drug and cosmetic act 1940, the Indian pharmacopoeia is a official book. ये एक ऑफिशियल बुक है।
Which contain the standards for drug and other related substance. इसके अंदर pharmacopoeia के अंदर drug contain standard for drug, drug का स्टैंडर्ड्स और अदर रिलेटेड सब्सटेंस होते हैं included in the pharmacopoeia. The drug and other related substance, drug और उससे जुड़े हुए substance prepared by pharmaceutical manufacturer must comply with the this standard. अगर कोई मैन्युफैक्चरर, कोई कंपनी वाला दवाइयां बना रहा है तो pharmacopoeia के अकॉर्डिंग ही बनाएगा। ये बात समझ में आ रही है कि अगर कोई भी मैन्युफैक्चरर है, अगर इसको बनाने की कोशिश करता है तो वो किसके अकॉर्डिंग बनाएगा? pharmacopoeia के अकॉर्डिंग बनाएगा। क्लियर है? आओ हिस्ट्री देखें। अब हिस्ट्री क्या कह रही है? The historical development of pharmacopoeia in India traces back, हम पीछे देख सकते हैं 1563, है ना। And the credit goes to Garcia da Orta, a Portuguese physician cum teacher. बहुत पहले की बात है ये, खैर उसमें बन नहीं पाया था कुछ भी, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं कि वहां से इसकी शुरुआत एक हो गई थी। आगे आए, the idea of indigenous, indigenous मतलब स्वदेशी, हमारी खुद की, Indian pharmacopoeia was conceived in 1837। इसका जो आइडिया था कि भाई हमारी खुद की होनी चाहिए, एक आइडिया लाया गया 1837 में। And this idea take shape, इस आइडिया ने शेप ले लिया इन 1841 में in the form of Bengal pharmacopoeia. किस रूप में आया? Bengal pharmacopoeia and conspectus of drug, दवाओं का सर्वेक्षण। ये कॉन्स्पेक्टस मतलब होता है सर्वेक्षण, है ना, निरीक्षण टाइप का एक तरह रहेगा। तो इस रूप में जो हम चाह रहे थे pharmacopoeia, तो स्टार्टिंग में कुछ इस रूप से आया सामने। बात समझ में आई? The Hindustani version in Bengali and Hindi of London pharmacopoeia was made available in India from 1901 onwards. 1901 के बाद हिंदुस्तानी वर्जन बंगाली और बंगाली में और हिंदी में जो लंदन pharmacopoeia का था वो आना स्टार्ट हो गया था। The Indian pharmacopoeia list, list मतलब उसके अंदर की जो चीजें होंगी, कौन से ड्रग रखे जाएंगे, पब्लिश्ड इन 1946, इंपॉर्टेंट है, इसे मार्क कर लेंगे। पहली बार जो इंडियन pharmacopoeia लिस्ट थी वो पब्लिश हुई थी 1946 में, form the seeding of the true official Indian pharmacopoeia published in 1955। ये जो लिस्ट पब्लिश हुई थी इसने कहीं ना कहीं बीज बो दिया था कि अब pharmacopoeia आएगा, और वो बीज ने पेड़ का रूप ले लिया कब? 1955 में, जब फाइनली हमारी खुद की ऑफिशियल इंडियन pharmacopoeia आ गई। बात समझ में आ रही है? तो है ना बड़ी इंटरेस्टिंग चीज pharmacopoeia को लेकर के। तो कोई भी चीज लाइफ में अगर तुम लोग देखोगे बच्चों, आसानी से नहीं मिलती है। हर कोई अच्छी अचीवमेंट के पीछे बड़ा लंबा संघर्ष होता है। तो लाइफ इसलिए संघर्षों से भरी हुई है, है ना। संघर्ष आए तो डरना नहीं है। आगे आते हैं। The first edition of Indian pharmacopoeia was published in 1955। पहला एडिशन, अच्छा एडिशन क्या होता है? एडिशन, एडिशन वर्ड बार बार आएगा। एडिशन होता है कि हम एक टाइम पे कुछ खास, मान लो 1 लाख कॉपी हमने निकाल दी, बस वो पहला एडिशन हो गया। अब हम और नहीं छापेंगे, फिर दूसरा एडिशन होगा, उसमें हो सकता है कुछ चेंजेस वगैरह कर कुरा के हमने 1.5 लाख छाप दी। तो एडिशन मतलब होता है एक बार जो बल्क बनता है वहां पे, वो उसका एडिशन कहलाता है, ठीक है ना।
But actually the process was started as early as 1944, obviously बात है, पब्लिश तो 1955 में हुआ था, लेकिन 46 में लिस्ट आई और उससे पहले ही कहीं ना कहीं 44 में इसकी पूरी प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी थी। In 44 government of India asked the drug technical advisory board, mark करेंगे इसे डीटीएबी, है ना, drug technical advisory board to prepare the list of drug. उसने गवर्नमेंट ने कहा कि एक लिस्ट तैयार करो ड्रग की in India having sufficient medicinal value, जिनके पास पर्याप्त मात्रा में मेडिसिनल वैल्यू हो जो लोगों को ठीक कर सके, टू जस्टिफाई देयर इंक्लूजन, जो कि जस्टिफाई करे कि हाँ क्यों इसको pharmacopoeia में लिया जाना चाहिए, ठीक है ना। एक लिस्ट तैयार करने को दे दिया गया। आए आगे, आगे चलें, द इंडियन pharmacopoeia लिस्ट 1946। अब इस लिस्ट के बारे में बात कर लें, काफी इंपॉर्टेंट है ये, मैंने जैसे बताया था, ठीक है। The list contain both drug included and not included in British pharmacopoeia. इसके अंदर जो लिस्ट तैयार हुई, क्योंकि, अ, ब्रिटिशर्स थे हमारे ऊपर रूल कर रहे थे उस समय, तो उसी ब्रिटिश pharmacopoeia से ही हिंट लेकर के मैंने बताया, और कुछ और pharmacopoeia थी उनसे हिंट लेकर के अपनी pharmacopoeia तैयार की गई। इसमें कुछ ड्रग रखे गए जो ब्रिटिश pharmacopoeia में थे भी और कुछ ऐसे ड्रग्स भी थे जो इस pharmacopoeia में नहीं थे। अलॉन्ग विद स्टैंडर्ड्स, साथ साथ में स्टैंडर्ड मेंटेन किया गया टू सिक्योर देयर यूजफुलनेस, जिससे कि वो यूजफुल में यूजफुल बने रहे। Test for identity and purity was prepared by the committee and was published by the government of India under the name the Indian pharmacopoeia list 1946, ठीक है ना। तो साफ साफ कह रहा है कि कुछ ड्रग की लिस्ट ऐसी बनाई गई जिसके अंदर कुछ ब्रिटिश pharmacopoeia के ड्रग थे भी नहीं भी थे, जिस, ठीक है, और उसमें उसका स्टैंडर्ड मेंटेन किया गया, उसकी यूजफुलनेस बताई गई, उसके टेस्ट फॉर आइडेंटिटी की कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, कैसे प्योरिटी करेंगे, ठीक है ना। और इस तरह से एक लिस्ट बना करके फाइनली पब्लिश कर दी गई government of India under the name, किस नेम के अंडर में, the Indian pharmacopoeial list. The committee constitute, एक कमेटी बनाई गई under the chairmanship of colonel S R N, oh sorry, uh, sir R N Chopra, ठीक है ना। आर एन चोपड़ा के अंदर में एक कमेटी बना-, बनाई गई अलॉन्ग विद अदर 9 मेंबर्स, याद रखेंगे साथ में 9 लोग और थे। Prepare the list of drug with the following detail, उन्होंने एक लिस्ट बनाई, ठीक है, और वो लिस्ट क्या थी, substance included in the British pharmacopoeia और crude drugs, chemical and their preparation, कुछ ऐसे सब्सटेंस जो ब्रिटिश pharmacopoeia में थे और ठीक है, वो जो कमेटी आई थी लिस्ट है ना, ये कमेटी बनी थी उसी के बारे में बात चल रही है। ये substance not included in British pharmacopoeia, उसके अंदर कुछ ये सारे सब्सटेंस है, drugs of plant origin, drugs of animal origin, biological product, insecticide, कीड़ों को मारने वाले, कलरिंग एजेंट, सिंथेटिक्स जो हम लोग खुद बना लेते हैं, मिसलेनियस और ड्रग फॉर वेटनरी यूज, ये सारे ड्रग्स भी एक्स्ट्रा उसमें ऐड की गई। Now the Indian pharmacopoeia list 1946 was prepared by the department of health government of India, और फाइनली एक लिस्ट बनके तैयार हो गई। तो 1946 की जो लिस्ट के बारे में बातें होंगी बच्चों, ये ध्यान रखना है कौन चेयरमैन थे, क्या था और कैसे कैसे क्या इनके ड्रग्स को लिया गया था, ठीक है, ये सारी बातें यहाँ पर ध्यान रखनी है।
अब आगे आते हैं, इससे पहले अब क्या हुआ इसको हम पढ़ेंगे थोड़ा बाद में क्योंकि थोड़ा जगह दिक्कत था हमारे पास। क्या हुआ, अब 1955 में पहले pharmacopoeia आ गई थी, ठीक है, फिर सेकंड आई, थर्ड आई, फोर्थ आई, फिफ्थ आई, सिक्स्थ आई, एट्थ आई, एट्थ आठ एडिशन इसके आ चुके हैं। तो बारी बारी से हम थोड़ा इसको समझते हैं कि आठ एडिशन में क्या क्या खासियत थी। तो देखो क्या क्या है यहाँ पर, जो एडिशन है फर्स्ट कौन सी ईयर में आया था, 1955 में आया था, ठीक है। चाहो तो इस तरह चार्ट बना सकते हो, ठीक है, नहीं बनाना तो कोई दिक्कत नहीं वाली बात नहीं है। देखो इंट्रोडक्टरी पार्ट वो और मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। कितने वॉल्यूम थे, एक। अच्छा वॉल्यूम से क्या मतलब है, वॉल्यूम से क्या मतलब है, वॉल्यूम से मतलब ये है, देखो pharmacopoeia कुछ हमारी ऐसी दिखाई पड़ती है, देख रहे हो 2018, 1 2 3 और 4, चार पार्ट में है तो चार वॉल्यूम, ठीक है ना। इस तरह 2007 की कुछ ऐसी नीले रंग में थी, कुछ ऐसी थी। तो कितने वॉल्यूम में है, वॉल्यूम मतलब उसके कितने पार्ट्स हैं, ठीक है। तो देखो एक वॉल्यूम था सप्लीमेंट, इसका जो सप्लीमेंट आया था वो 1960 में आया। सप्लीमेंट क्या होता है बच्चों, सप्लीमेंट होता है जब हम लोग क्या करते हैं, मान लो हमने रिलीज तो कर दी उन्नीस सौ पचपन में, अब हुआ क्या, जो किताबें रिलीज कर दी गई उसकी कॉपी बना दी गई, अब उसमें कुछ गलतियां थी, क्या थी, कुछ गलतियां थी, कुछ चीजें हम चेंज करना चाहते थे, तो कुछ चीजें जो गलतियां वगैरह होती हैं, ठीक है, उनको हम चेंज या चेंज वगैरह कर देते हैं, फिर उसको पब्लिश कर देते हैं दोबारा से, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, सप्लीमेंट कहते हैं, है ना। उतने ही चीजों में रहेंगे, जो चीजें थी उसी में ही थोड़ा बहुत क्या करेंगे, चीजों को सुधार देंगे और पब्लिश कर देते हैं, उसे कहते हैं सप्लीमेंट। अडेंडम क्या होता है, कोई बिल्कुल एक नई चीज ऐड कर दे जो पहले थी नहीं, तब उसे हम कहेंगे एडेंडम, ठीक है। चेयरमैन कौन थे, बी एन घोष, और फीचर इसके क्या थे, 986 मोनोग्राफ थे इसके। कितने मोनोग्राफ थे, 986, ठीक है। सेकंड कब आया था, 1966 में आया था, वॉल्यूम एक ही था। सप्लीमेंट आया था 1975 में। उस सप्लीमेंट में हुआ क्या था, 126 नए मोनोग्राफ ऐड किए गए थे और 250 अमेंड किए गए थे। 250 क्या कर दिया, अमेंड मतलब ठीक किया गया था, कोलेरा वैक्सीन को हटा दिया गया था। चेयरमैनशिप में किसकी थी, मुखर्जी के, डॉक्टर बी मुखर्जी, और इसके अंदर 274 monograph deleted and 93 new added. Then third edition 1985 में आया, जो दो वॉल्यूम में था। कौन थे इसके चेयरमैन, डॉक्टर नित्यानंद जी थे। 261 मोनोग्राफ एडेड एंड 450 डिलीटेड, मतलब यहीं पे चल रहा है। अब ये हो गया, अब इतने ऐड किए, इतने डिलीट मार दिए। और ये एडेंडम, एडेंडम आया 89 में, 46 एडेड एंड 186 अमेंड, 46 ऐड कर दिए गए और यहां अमेंड किया गया। एक और एडेंडम आया 91 में जिसमें 62 मोनोग्राफ ऐड किए गए, 110 को अमेंड। अमेंड मतलब होता है उनमें करेक्शन कर देना, कुछ ठीक कर देना, ठीक है। Then fourth आया हमारे पास फोर्थ आया 1996 में, दो वॉल्यूम में था, चेयरमैन अगेन डॉक्टर नित्यानंद जी थे। ग्यारह, इलेवन फोर्टी नाइन टोटल मोनोग्राफ हो चुके थे। पुराने वाले से कंपेयर करें तो two ninety four, आ, टू नाइंटी फोर नए ऐड किए गए थे और 110 डिलीट कर दिए गए थे। ठीक है, इसका, इसका एडेंडम आ गया था 2000 में, 42 न्यू एडेड। अब ये चीज ध्यान रखना, वेट सप्लीमेंट कब कौन से उसमें आया था? वेट सप्लीमेंट आया था फोर्थ एडिशन में। वेट सप्लीमेंट कब आया था? फोर्थ एडिशन में, ठीक है ना। 208 एडेड, ठीक है ना, 208 मोनोग्राफ ऐड किए गए थे वेट, वेटनरी है ना, जानवरों को लेकर के। एडेंडम एक आया था 2002 में, एक आया था 2005 में। फिफ्थ की बात करें तो फिफ्थ वाला क्या था, 2007 में आया, तीन वॉल्यूम में था ये। एडेंडम 2008 में आया। यहाँ पे अगेन डॉक्टर नित्यानंद जी वॉल-, अ, मौजूद हैं। अब यहाँ पर क्या है, वॉल्यूम, वॉल्यूम अब थोड़ा चीजों थोड़ा चेंज किया गया। उसमें क्या है, वॉल्यूम 1 के अंदर क्या था, contain journal notices and journal chapters, क्या क्या चीजें रहेंगी। वॉल्यूम 2 और 3 के अंदर कंटेन जर्नल मोनोग्राफ्स, यहाँ मोनोग्राफ्स मौजूद हैं on drug substance, doses form and pharmaceutical aids. Pharmaceutical aids मतलब जो फार्मास्यूटिकल में सहायता करते हैं, हेल्प करते हैं, है ना, एड्स होते हैं सहायक। तो इस तरीके से तीन वॉल्यूम को यहाँ पे जिक्र किया गया है। सिक्स्थ आता है 2010 में, इसे भी तीन वॉल्यूम में था। अडेंडम आया था इसका 2012 में। यहां पर जो चेयरमैन थे वो कौन थे, श्री के चंद्रमौली थे। अब तीन वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम 1 के अंदर contain the notice preface, the structure of the IPC, है ना, आईपीसी का स्ट्रक्चर कौन कौन उसके मेंबर थे, कैसे कैसे बनता है करके, एक्नॉलेजमेंट था, introduction and the journal chapters, ठीक है, उसके बारे में सारी बातें वॉल्यूम 1 में थी। वॉल्यूम 2 की बात करें, contains the journal notice, journal monograph on dosage forms and monograph on the substance dosage form and pharmaceutical aids, यानी कि वॉल्यूम 2 के अंदर मेन दवाइयों का कंटेंट था, कहां से लेकर कहां तक, ए से लेके एम तक, ए नाम से शुरू होकर के एम नाम तक। और वॉल्यूम 3 में सेम वही सारी चीजें थी, एन नाम से स्टार्ट होकर के जेड तक के नाम वाले सारे ड्रग्स इसके अंदर आ गए थे। बात करें किसकी, सेवंथ एडिशन की, 2014 में आया था, ये 4 वॉल्यूम में आया, ठीक है ना। एडेंडम आया इसका 2015 में, देन आया 2016 में। नावी आजाद हेल्थ मिनिस्टर इसके चेयरमैन थे। The IP 2014 incorporates 2550 monographs of drug, out of which 577 are new monograph, ठीक है ना। टोटल इसके अंदर आ गए थे ढाई हजार पचास, यानी कि सॉरी ढाई हजार पचास नहीं, 2550 और 577 नए मोनोग्राफ डाले गए थे। मोनोग्राफ पता है ना, अब मैंने बताया था, कंसिस्टिंग ऑफ एपीआई है ना। एपीआई क्या होता है, Pharma-, active pharmaceutical ingredients, last lecture में डिस्कस किए थे हम लोग। एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, ऐसे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो एक्टिव हैं, जो फायदा पहुंचाते हैं। एक्सिपिएंट्स जो ऐड किए जाते हैं दवाइयों में, मेन कंपोनेंट के अलावा, है ना, जो दवाइयों को जोड़ेगा, बाइंडर्स कहते हैं, टेस्ट लेके आते हैं, फ्लेवरिंग एजेंट कहते हैं। डोजेस फॉर्म, टैबलेट रहेगी, सिरप रहेगा, क्या रहेगा, एंड हर्बल प्रोडक्ट, उन सब के बारे में मोनोग्राफ रहा था यहाँ पर।
अब आता है एट्थ 2018, ये हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि क्वेश्चन यहीं से उठ के आता है। एडेंडम आया था इसका 2019 में, इसके चेयरमैन कौन थे? सी के मिश्रा। salient feature के लिए हमने कहा सी अबव, है ना, क्योंकि ये टेबल सेट नहीं हो रही थी तो थोड़ा सा ऊपर नीचे करना पड़ा, तो सी अबव कर लेते हैं। 2008 में, सॉरी, हाँ, जो एट्थ एडिशन आया था 2018 में, उसके बारे में थोड़ी सी बातें कर लें। तो क्या कह रहा है, the eighth edition of Indian pharmacopoeia was published in 2018 by the IPC on behalf of the Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. Salient feature की बात करें अगर इसका, तो क्या है salient feature? 220 new monograph add किए गए इसके अंदर। कितने ऐड किए गए? 220। 170 न्यू केमिकल मोनोग्राफ, केमिकल्स, नए केमिकल्स इसके अंदर ऐड किए गए। 15 हर्बल मोनोग्राफ ऐड किए गए इसके अंदर, ठीक है। 3 मोनोग्राफ ऑन रेडियो फार्मास्यूटिकल्स वो ऐड किए गए। 14 new veterinary non biological monograph add किए गए, वेटनरी वाले, ठीक है। 18 न्यू बायोलॉजिकल मोनोग्राफ, है ना, जो बायोलॉजिकल मतलब जो हमारी बॉडी के अंदर इफेक्ट करेंगे। 2 monograph on vaccine and immunosera for human, है ना, इम्यूनोसेरा जो हमारी इम्यूनिटी से रिलेटेड होता है वो ऐड किए गए। 6 monograph on biotechnology derived therapeutic product, जो बायोटेक्नोलॉजी की हेल्प से हमको, आ, प्रोडक्ट मिलते थे वो ऐड किए गए 6। 10 monographs on blood and blood related product, खून से जुड़े हुए 10, आ, प्रोडक्ट, खून से जुड़े हुए कुछ प्रोडक्ट थे जिनमें उसके 10 मोनोग्राफ ऐड किए गए। फिर क्या है, general chemical test and thin layer chromatography. अब बच्चों क्रोमेटोग्राफी अभी मत पूछना क्या होता है, ठीक है, ये अपने आप में एक लेंथी चैप्टर है, पढ़ेंगे हम फार्माकोग्नोसी में, इसको डिटेल में ले लेंगे, वहां पे है भी हमारे पास, थोड़ा जनरल क्रोमेटोग्राफी चैप्टर, अ, टॉपिक आएगा, वहां समझ लेंगे। फिलहाल समझो कि एक टेक्निक होती है चीजों को प्यूरिफाई करने के लिए, ठीक है ना। तो उसमें एक पार्ट होता है thin layer chromatography for identification of an article have been almost eliminated, इसको लगभग लगभग खत्म कर दिया गया। And more specific infrared ultraviolet spectrometer and HPLC test have been emphasized, यानी कि उसको हटा करके किन टेस्ट पे जोर दिया गया, इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट और एचपीएलसी, ठीक है ना। एचपीएलसी भी क्रोमेटोग्राफी का ही पार्ट है। Have been emphasized, emphasize मतलब इनके ऊपर जोर दिया गया। The use of chromatographic method has been extended to cope with the need of the more specificity, specificity in assays. Assay क्या होता है? एसे एक तरह समझ सकते हैं हम लोग, एक तरह से किसी चीज का एकदम डिटेल जानकारी निकालने के लिए हम लोग तमाम तरह के टेस्ट वगैरह हर चीज करेंगे तो वो एसे के अंदर आ जाता है। एंड इन पर्टिकुलर, ठीक है ना, यानी कि जो क्रोमेटोग्राफिक मेथड थे उसका वर्जन को यानी कि उसको थोड़ा सा बढ़ाया गया जिससे कि मोर स्पेसिफिसिटी इन एसे हमको मिल सके, ठीक है। In assessing the nature and extent of impurity, ताकि हमें किसी कंपाउंड के अंदर उसका क्या नेचर है और कितनी इंप्योरिटी है वो हमको पता चल सके। तो इसीलिए क्रोमेटोग्राफिक टेक्निक या मेथड को एक्सटेंड किया गया, उसको बढ़ावा दिया गया।
Most of the existing assays and related substances test methods have been upgraded by liquid chromatography to harmonise with other international. मतलब बहुत सारे जो एसेस थे उसके अंदर क्या इंक्लूड किया गया, लिक्विड क्रोमेटोग्राफी टेक्निक को ऐड किया गया। अब टेक्निक क्या होती है, कैसे काम करते हैं, वहां हमें अभी नहीं जाना है। क्यों ऐड किया गया, जिससे कि harmonise with other international pharmacopoeia, जिससे कि अदर इंटरनेशनल pharmacopoeia है उससे हमारा रिजल्ट मैच करें, क्योंकि वो अगर स्टैंडर्ड का यूज कर रहे हैं तो हम भी कहीं ना कहीं एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट का यूज करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो ये इसके salient feature थे जो कि तुम्हें पक्का याद होने हैं। ये तो अपने कोर्स में बाकायदा लिखा हुआ है। इंट्रोडक्टरी पार्ट में कुछ खास खास क्वेश्चन है जिनकी मैं लिस्ट बना करके कहां दूंगा, ऐप में। अब जब ऐप की बात आ गई है तो देख लेते हैं, वापस आते हैं अपने ऐप के ऊपर। जिन बच्चों को पता है, ले चुके हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस। जो लोग नहीं लिए हैं जल्दी जल्दी इस ऐप को परचेज कर लें, ठीक है ना। क्योंकि यहां पर अब मैं जो बोलता हूं, जैसे कि कौन सा क्वेश्चन अंदर वन मार्क्स इंट्रोडक्टरी पार्ट था, उसमें से कौन सा क्वेश्चन आएगा, कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वन मार्क्स के लिए, वो सब कैसे पता चलेगा, ठीक है ना। तो वो तुम्हारे वन मार्क्स में कवर होंगे जो मैं तुमको ऐप में दिया करूंगा, ठीक है। फिर two marks question, three marks, five marks question, ये तुम्हारे क्या कहां आते हैं, ये तुम्हारे फार्मेसी के फाइनल एग्जाम में आते हैं। Two marks, three marks, five marks question. One marks दो टाइप के रहते हैं, MCQ and fill in the blanks, ठीक है ना। तो ये जो एमसीक्यू रहेंगे इसमें डी फार्म और एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन तुम्हें मिलेंगे, बाकायदा टेस्ट मिलेंगे, सब कुछ मिलने वाला है ऐप के अंदर, ठीक है। ऐप का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, ठीक है। रूटीन टेस्ट, देखो बच्चों यहाँ सबसे बड़ा प्लस पॉइंट तुमको क्या मिलने वाला है, रूटीन टेस्ट। रूटीन टेस्ट का पैटर्न क्या रहेगा समझ लेना, अगर देख चुके हो वीडियो तब भी समझो इसे दोबारा से। मान लो चैप्टर वन हो गया किसी का, ठीक है, फिर चैप्टर टू हो गया, इसका टेस्ट हो गया टी वन, इसका टेस्ट हो गया टी टू। अब एक टेस्ट होगा टी थ्री जिसके अंदर चैप्टर वन और चैप्टर टू दोनों कंबाइंड आएंगे। फिर मान लो चैप्टर नंबर क्या हो गया, थ्री हो गया, फिर एक टेस्ट, इसका टेस्ट हो जाएगा एक, फिर एक टेस्ट होगा जिसके अंदर चैप्टर वन, टू और थ्री का कंबाइंड टेस्ट होगा। सेम इसी तरीके से एमसीक्यू, एमसीक्यू के तो टेस्ट लगातार लेता ही रहूंगा मैं, क्योंकि एमसीक्यू क्यों इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू तुम्हारे एमसीक्यू और फिल इन the blanks ये मिला करके तुम्हारा कितना है, बीस नंबर का आता है। कितना आता है, बीस नंबर का, प्लस तुम्हारा पूरा एग्जिट एग्जाम इसी एमसीक्यू पर डिपेंड है, ठीक है ना। तो इसके जितने ज्यादा टेस्ट दोगे उतना ज्यादा फायदे में रहोगे और उतना ज्यादा रिलैक्स हो जाओगे। और एक चीज, मेरे जो नोट्स हैं, सभी लेक्चर के नोट्स, हर एक लेक्चर के नोट्स डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जहां पर यह मिलेगा नो, इस ऐप का लिंक मिलेगा। प्ले स्टोर पर डायरेक्ट जाके ले सकते हो जिनको आता है, जिनको नहीं पता कहां से लेना है डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देता हूं मैं, वहां से क्लिक करेंगे सीधा स्टोर, प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे, वहां से डाउनलोड कर लें। उसके बाद भी अगर कोई डाउट रह जाता है तो Don't fear, Mind Nurture is here, है ना। मैं यहां पर हूं, डरने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल बिना झिझके कॉल करें इस नंबर पे, जो भी हेल्प चाहिए ऐप से लेकर कैसे क्या यूज करना वो मैं बताऊंगा, ठीक है। बहुत अच्छा ऐप है आप लोगों के लिए, इससे बेस्ट कुछ मिलेगा नहीं आप लोगों को, और आपके लिए डी फार्मा एकदम हलवा हो जाएगा और एग्जिट एग्जाम भी हलवा हो जाएगा। जब इसको यूज करोगे तब ये समझ में आएगा। क्लियर है? तो क्या करना है, ठीक है ना, ऐप पर जाएं, जिन लोगों ने नहीं लिया है वहां देखें, फ्री कंटेंट में दे रखा है कंटेंट, क्या क्या चीजें मिलने वाली हैं, और कुछ करें चाहे ना करें, रिवीजन पक्का करें, ठीक है ना। भले कुछ मत करो, ऐप लो ना लो, रिवीजन पक्का करो, लेकिन ऐप लोगे तो फायदे में रहोगे, डबल फायदे में रहोगे, ठीक है ना। तो रिवीजन करते रहें और पढ़ते रहें। All the best.